दोस्तों मटके आखिर गोल ही क्यों बनाए जाते हैं? भारत के पूरे इतिहास में पानी के भंडारण के लिए गोलाकार अकरतियों को संस्क्रतिक और सौंदर की दरस्टी से पसंद किया गया है चाहे पारंपरिक मिट्टी के बरतन बनाने की तकनीक का उपयोग किया जाए या आधुनिक निर्माण विधियों का गोलाकार अकरतियों बनाना एक सीधी प्रक्रिया है व्यभारिक कार्यात्मक और संरचनात्मक कारणों से मटके का आकार अक्सर गोलाकार या बेलनाकार होता है जो मटकों को पानी भंडारन और ले जाने के लिए कुसलता प्रदान करता है गोलाकार आकरतियों के कारण पानी में सीतलता अधिक होती है मटकों को बनाने के लिए आज भी पारंपरिक तरीकों का इस्तमाल किया जाता है जिसमें भट्टी लगा कर मटकों को पकाया जाता है गोलाकार आकरती अन्यूंतम सामगरी के साथ तैयार की जा सकती है मटकों की आकार की बज़े से इनमें पानी अधिक रखा जा सकता है कोलाकार बर्तनों में रखा हुआ पानी अड़ों का समान बेभाजन करता है जो स्वास्त के लिए अधिक उपियोगी पाया जाता है कोलाकार मटकों में की गई कलाएं आज भी अध्भुत है